नमस्कार दोस्तों आपका हमारे यूटूब चैनल एर फैंटेस्टिक नोलिज पर स्वागत है दोस्तों क्या आप जानते है कि कोका कोला साल में एक बार पीले रंग का डखकन क्यों बनाती है अगर नहीं तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो चलो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को शुरू करते है जो यह है आपको पीले रंग की डखकन वाली बोतल दिखाई दे रही है दरसल दोस्तों यह डखकन ही नहीं इसके अंदर की कोक भी समान्य बोतल से अलग होती है दरसल दोस्तों बसंद के महीने में यहूदियों का पासोवर त्योहार आता है इस त्यार में यहूदी सपेशल डाइट पर रहते है इस दोरान उन्हें गेहूं, जई, राई, जो, मक्का, चावर और बीन्स खाना मना है क्योंकि कोका कोला में कौर्ण सिरफ होता है इसलिए यहूदी लोग इसे पीने से बचते है इसलिए साल में एक बार कोका कोला अपनी एक खास परकार की कौक मार्किट में उतारता है इसमें कौन सिरफ की जगाँ चीनी मिलाई जाती है इसकी मार्किटिंग पीले डककन से की जाती है ताकि लोग इसे तुरंत पैचान ले इसलिए है जैसे ही मार्किट में आती है कुछ लोग इसे बारी मातरा में खरीद लेते है और दोस्तो इसका दाम भी नॉर्मल कोका कोला के जितना होता है तो दोस्तो यह इन्फोर्मेशन आपको कैसी लगी चैट सेक्षन में कमेंट करके जरूर बताए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करे और नोटिफिकेशन कोन करना ना भूले धन्यवाद दोस्तो